हलो आड़ीवन आजके इस वीडियो में बात करेंगे कि यूटूब से आप अपने मोयल में रिंग टॉंग कैसे सेट करेंगे दोस्तों यूटूब के हम बहुत सारा सौंग सुनते हैं और दोस्तों उसमें हमारा कुछ फैबरिट सौंग होता है हम चाहते हैं कि उस सौंग को अपने मोयल के रिंग टॉंग में लगाएं तो आजके इस वीडियो में हम आपको बताएंगे और सिखाएंगे कि बिल्कुल इसली यूटूब से रिंग टॉंग कैसे सेट कर सकते हैं तो आपको यूटूब पर कोई सौंग बहुत ही पसंद है और आप चाहते हैं कि उस सौ आप अपने मोवाईल में रिंग टॉंग सेट करें तो दोस्ता आज के इस वीडियो में हमं आपको बताएंगे कि उस यूटूब बीडियो का आप अपने फॉन में रिंग टॉंग कैसे लगा सकते हैं तो दोस्तो वीडियो को पूरा देखेगा सुरू से अंतक वाच किज hole वीडियो को बीच में skip बिल्कुल ही मत किजेगा तो चलिए दोस्तों हम आपको step by step बताते हैं कि आपको करना क्या है दोस्तों एक से दो step में आप अपने mobile में YouTube से कोई भी song का ringtone लगा सकते हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो को सुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि आप अपने mobile में YouTube से ringtone कैसे set करेंगे वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को subscribe नहीं किया है पूरा देखिएगा शुरू से अंतक वाच किजिएगा अगर आप एक भी step मिस कर देंगे तो आपको पता नहीं चलेगा कि YouTube से आप ringtone कैसे set कर सकते हैं तो दोस्तों आपको शुरू से अंतक वीडियो को वाच करना है बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है तो सिंपल देख सकते हैं मैं आ चुके हैं अपने मौईल स्किन पर सिंपल आपको यूटूब उपन कर लेना है ठीक है करना है सबसे ऊपर देख सकते हैं उसका जो है title दिख़डा होगा तो आपको जो है उसका title याद कर लेुँआ सकते यह हमारा एक फैबरेटड सोंग है इसका हम अपने मॉयल में ring टॉंग लगाना चाहते हैं तो यहां पर इसका title जो है तौबा-तौबा रिंग टॉंग है आपको simple इसका जो .me ठीक है तो देख सकते हैं यही आपको जो है Chrome ब्रोजर में सर्च मारना है M-O-B-C-U-P .me ठीक है यह आपको सिंपल यहां से सर्च मार देना है सर्च मारने के बाद देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आजाएगा अब आपको क्या करना है अब आपने जिस भी सॉंग का टाइटल याद किया है उसको यहाँ पर आपको सर्च मारना है जैसे कि दोस्तों हमारा फैबरेट सॉंग का टाइटल था तौबा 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 हम यहाँ से सिंपल सर्च मार लेंगे तौबा तौबा जैसे ह सर्च मारेंगे अब देख सकते हैं उसका यहां पर रिंटॉंग आ गिया अब चलिए हम यह रिंटॉंग सुन करके देख लेते हैं तो देख सकते हैं यह जो है हमारा रिंटॉंग आ चुका है जिसको मैंने यूटूब पे सर्च किया था वही रिंटॉंग यहां पे आपको देखने के लिए मिलेगा आपको क्रोम में आना है m-o-b-c-u-p.me करके सर्च मारना है सर्च मारने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा तिमपल आपने यूटूब पे जो भी सॉंग देखा है उसको उपने आपको सर्च मारना है तो यहां पर आपका रिंटॉंग आ जाएगा उसके बाद क्या करना है नीचे एक देख सकते हैं, download का option है, download वाले option पे आपको click करना है, download वाले option पे click करेंगे, तो देख सकते हैं, दो option आपके सامने दिखेगा, एक जो है Android का है, और एक iPhone का है, अगर आपके पास iPhone है, तो iPhone वाला download करना है, अगर आपके पास Android phone है, तो simple सबसे उपर वाला MP3 Android वाले option पे click करन है हमारे पास android है तो वही हमें download करना है उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर confused नहीं होना है कुछ add दिखेगा simple download 9 वाले option पर आपको click करना है फिर से यहाँ पर add दिखेगा इसको cut कर देना है इसको cut download हो जाएगा आपका जो भी ringtone था देख सकते हैं यह हमारा download हो रहा है ठीक है अब हमारा जो है ringtone यहां से download हो चुका है आप चलिए एसे अपने अर मिल में ringtone set कैसे करना है वो आपको बताते हैं इस तरह आपको आपको अपना ringtone download कर लेना है पहले आपने YouTube पे जो भी देखा होगा जो भी ringtone आपको पसंद होगा उसके बाद अब चलिए हम आपको बताते हैं कि कैसे आपको अपने मुगायल में set करना है इस ringtone को तो simple आपको क्या करना है अपने मुगायल के settings में चले जाना है आपको अपने मुगायल का settings open कर लेना है सेटिंग open करेंगे तो आपके सामने बहुत सारा option दिखेगा यहाँ पर एक sound and vibration का option है इस वाले option पे click करना है इस वाले option पे जैसे ही click करेंगे तो यहाँ पे देख सकते है बहुत सरा option देखने के लिए मिलेगा, देख सकते हैं, एक ringtone का option है, सबसे उपर, इस पर आपको click करना है, इस पर जैसे ही click करेंगे, तो आपके सामने कुछ इस तरह का interface आएगा, उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर देख सकते हैं, choice local ringtone का option है, इस वाले option पर click करना है, इस जैसे ही click करेंगे, तो आपके सामने कुछ इस तरह का interface आएगा, आपको जो है, दो तीनों option देखने के लिए मिल जाएगा, simple file manager वाले option पे जाना है, file manager वाले option पे जैसे ही आएगे, तो देख सकते हैं, आपने जो भी ringtone download किया होगा, देख सकते हैं, कुछ इसी तरह का होगा अगर आपके mobile में बहुत सारा song है, तो आपको जहें यहां से search माड़के निकाल लेना है, m-o-b-c-u-p, app.net करके जैसे ही search मारेंगे, तो आपने जो भी ringtone download किया है, वो यहां पे आ जाएगा, हमारा उपर में ही show कर रहा है, तो simple इसको जहें यहां से select कर लेना है, select करने के नीचे okay का option है, इस पर आपको click करना है, okay वाले option पर जैसे click करेंगे, अब देख सकते हैं, यहां पर एक apply का option है, apply वाले option पर आपको click करना है, उसके बाद देख सकते हैं, यहां पर नीचे एक okay का option आएगा, इस पर आपको चले जाना है, यही okay वाले option पर click करेंगे, अब आ आपने मौल में ring-tong set कर सकते हैं तो दोस्तों उमीद करते हैं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपके लिए helpful होगा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ठीक है दोस्तों मिलते हैं